कुछ तो हमा भी सर्द थी कुछ था तेरा खयाल भी कुछ तो हमा भी सर्द थी कुछ था तेरा खयाल भी कुछ तो हमा भी सर्द थी कुछ था तेरा खयाल भी असलाम लेकुम खावातीनों हजरात मैं फतुमर और यूसफ सलाओ दीन एक दफ़ा फिर से आपके सामने आपके पसंदीदा प्रोग्राम विर्सा के साथ हाजर हैं आज यो फंकारा हमारे प्रोग्राम में हिसा ले रही हैं उन्हें जितनी भी काम्याबी मिलती है वो अपना नाम जितना भी रौशन करती है स्पेशली विर्सा, मैं, यूसफ साब और जिसका भी इस प्रोग्राम से तालुक है हम इसमें बहुत प्राइड लेते हैं उनकी हर काम्याबी हमें ऐसे लगती है कि जैसे हमारे अपने किसी की या हमारे अपने बच्चे की काम्याबी हो मैं हमेशे हो यह कहती हूँ कि जिसको सुरीली आवाज अल्ला ताला ने अता की है और अगर उसी में कोई मकसद भी शामिल हो जाए माइने भी शामिल हो जाएं तो बनती है हमारी आज की फंकारा जी हाँ, हैना, कैसी हैं आप असलाम अलेकुम, बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ माम देखने वालों को मेरी तरफ से, असलाम अलेकूम बहुत दिनों बाद आप इस तरह हमारे प्रोग्राम में आई हैं आपको पता है कि आपके लिए कितनी फरमाईशे हाती हैं? बिल्कुल पता जलता है और हमेशा जब भी बाहर मूफ करती हूँ तो लोगों की महबत मिलती है, उनकी दौाएं मिलती हैं और बिल्कुल उनकी दौाएं हैं कि आज मैं फिर यहां बैठी हूँ गाई की कि आपको अजाज़त घर से मुश्किल से मिली हां? बिल्कुल और आपने एक शुरू में ही अपने आप से वादा किया था कि आप जो भी कलाम गाएंगी या जो भी पेश करेंगी उसमें कोई मकसद जरूर होना चाईए जातरा पुफियाना कालachen वो पड़ती है गाती है तो कभी कमर्श साइट प 미ाने का कोई इरादा नहीं बिल्कुल भी नहीं बिल्कुल भी नहीं नहीं मेरा बिल्कुल इरादा नहीं और मैं समझती हूँ के मेरा मकसद जो है वो हुजूर किनाद बुजूर गाने दीन का कलाम और आज चुके हम अर्दू अदब के जो क्लासिक पोईट्स हैं उनके बारे में यकीना चुके मैंने मासस किया अर्दू लिट्रेचर में हम जानते हैं बहुत जरूरी है कि सब मुझ से नराज भी होते थे क क्यों नहीं आप अदब आप इस कदर खुशकिसमत है कि इतनी चोटी से उमर में आपको अपने मकसद का पता चलिए याज़म सारा यूसफ आपने कंपोज किया याज़म मैंने इसको कंपोज किया और ये कुछ इस तरह भी होता रहा कि मसलन कोई चीज दिना ने मुझे दी कि इसको अंकर आप किंपोज करें मसलिन इसमें बाबा बुले शा का ऐ किलाम है और हिना खुद भी बड़ी अच्छी कंपोजर है श्री कंपोजर इसल्फ आपको याद होगा वो अलामाख़ाब के भाट अच्छी कंपोजिशन तो मैंने का फिज तिन दिना सुनाया मैंने तो बड़ी अची कंपोदिशन तो यह ही गाओ ने करें नहीं आप एक दफाँ करें। तो फिर मैंने उसको कंपोज किया। इसी तरह मेरी एक दोस्त है मिनुबक्षी शीज फ्रम डेली उर्दू की शायर है। उनका क्लाम भी वो इनोंने जब वो आई थी पिछले साल लिटरिशर फेस्टिबल में लाहूर के तो उनोंने उनकी जो तकरीर थी उससे पहले हिना नहीं क्लाम नहीं का क्लाम मैंने कंपोज किया था और हिना नहीं विदाउट म्यूजिक वैसे हौल में पढ़ा था बहुत द हमेशा होध बरार प्रॉट करता हूं फसक्राइब को सब्पोर्ष्ट करता हूं था खुछ फ़र्स परस सभाड़तित है तो वह कुछ और हिना बहुत कि उपश्ष्छी नहीं हो तो बहुत बहुत अज़ेस है तो वह भी एक खुछ बहुत पर तो नहीं हो तो सब्हा रहा It's a teamwork, basically. And obviously, in our program, we have to do this. या मुहम्मद, मुहम्मद सल्लव अलेहिए स्लम् या मुहम्मद है सारा जहाँ आपका या मुहम्मद है सारा जहाँ आपका ये जमी आपकी आसमा आपका ये जमी आपकी आसमा आपका या मुहम्मल है सारा जहां आपका रह्मते आलमी आपकी जाथ है रह्मते आलमी आपकी जाथ है रह्मते आलमी आपकी जाथ है सब लुट्फ व करम है आयां आपका सब लुट्फ व करम है आयां आपका या मुहम्म्मद है सारा जहां आपका जिकर करती है हर दम जुबाँ आपका जिकर करती है हर दम जुबाँ आपका गल्ब करता है हर दम वयाँ आपका गल्ब करता है हर दम वयाँ आपका या मुहम्मन है सारा जहाँ आपका आशियों के लिए जुज निदामत है क्या आशियों के लिए जुज निदामत है क्या आसरा है शफीय जमाँ आपका आसरा है शफीय जमाँ आपका या मुहम्मन है सारा जहाँ आपका अल्ला अल्ला जुबां पे ये क्या गया काबाए इश्क है आस्ता आपका ये जमी आपके आस्माँ आपका या मुहम्मद है सारा जहाँ आपका या मुहम्मद मुहम्मद सल्ला अलेहिवसल्म या मुहम्मद सल्ला अलेहिवसल्म अलेहिस आपने कलाम पेरे जोज़ किया या पहले आपने शूरा अलेहिवसल्म कोई कलाम ए मेरे पास कुछ एक-डो चीज़े पहले माइन में कंपोज करकर रखी हुई हुई थी तो आपको ये लगता है कि ये इस राइटर पर ये जो सौरी सिंगर पर सूट करेगा इसके लिए ये सोचना पड़ता है क्योंकि ये ज़रा सोच समझ के कलाम गाती है अजया शक्मार्षटर शब्री परत-खी बहुत शपस citizen घराइटा जो सिर अखब करता है हो जो स्क्राइटर शब्काष्थर नजया इसक्स तरह वा箁 कुछ चीज आप ऐगो कुछ चंद साल पहले एक आज चीज की, फिर कुछ साल पहले की, कुछ इस तरह करते करते और कुछ तीन चार चीज़ें भी रिसेंटली इसी सरदियों में, जिस तरह यह जो पहला ट्रैक है, यह मौसन नकवी साथ की घजल है, बहुत ही खुबसूरत, और यह भी रिसेंटली म इस प्रोग्राम का बतादें क्योंके अकसर लोग मुझसे पुचते हैं कि हम यह प्रोग्राम देर से करते हैं, कि उतना रिगुलर्ली नही आता, हर हफ्ते क्यों नहीं आता, सो इवड लाइक तो नो के एक प्रॉसस होता है, विल्कुल एक बहुत प्रोसस होता है, वाहदत के साथ हमने दो प्रोग्राम्स जो किये थे उसकी रहासल मेरे खिल कम चाम च्छे माह लगे हैं अर उसके बाद फिर दूसरा भी जो किया है उसकी भी इतनी देर लगी रहासल में वो लाइफ प्रोग्राम से तो नाजरी नहीं यहां पर यह कहना चाहेंगे कि हम जिस जो भी फंकार को जो जो भी हमें मिलते हैं जो हमें लगता है कि हम इनको पेश कर सकते हैं हम उने सिरफ गवाते ही नहीं पहले सिखाने के भी कोशिश करते हैं So we work with them, not we, he does, मैं वैसे मेरा नाम हार है You are very much part of it तो सारों की बहुत मेहनत चामिल होती है और उसके बाद एक आलबम बनता है और फिर यह प्रोग्राम बनता है तका करोगे तो रो पड़ोगे बहार रुत में बुजाड रस्ते तका करोगे तो रो पड़ोगे बहार रुत में बुजाड रस्ते तका करोगे तो रो पड़ोगे किसी से मिलने को जग भी महोसी सजा करोगे तो रो पड़ोगे बाहर रुत में मुझाड रस्ते तका करोगे तो रो पड़ोगे तुम्हारे वादों ने यार मुझे को तबह किया है कुछ इस तरह से तुम्हारे वादों ने यार मुझे को तबह किया है कुछ इस तरह से के जिंदगी में जो फिर किसी से दगा करोगे तो रो पड़ोगे के जिंदगी में जो फिर किसी से दगा करोगे तो रो पड़ोगे करोगे बाहर रुत मीं पुजाड रस्ते का करोगे तो रो पड़ोगे मैं जानती हूँ मेरी मुहबद मैं जानती हूँ मेरी मुहबद उजाड़ देगी तुम्हें भी ऐसे मैं जानती हूँ मेरी मुहबद उजाड़ देगी तुम्हें भी ऐसे मेरी मुहबद उजाड़ देगी तुम्हें भी ऐसे के चांद रातों ने अब किसी से मिला करोगे तुरो पड़ोगे के चांद रातों ने अब किसी से मिला करोगे तुरो पड़ोगे बाहर रुत में भुजाड रस्ते तका करोगे तुरो पड़ोगे तुरो पड़ोगे में याद रखना याद रखना याद रखना बरस्ते वारिश में याद रखना तुम्हे सताएंगे मेरी आखे बरस्ते वारिश में याद रखना तुम्हे सताएंगे मेरी आखे किसी बली के मजार पर जब दुआ करोगे तुरो पड़ोगे किसी बली के मजार पर जब दुआ करोगे तुरो पड़ोगे बहार रित्मी उजार रस्ते तका करोगे तुरो पड़ोगे किसी से मिलने को जब ही महोसिन सजा करोगे तुरो पड़ोगे किसी बली के मजार पर जब दुआ करोगे तुरो पड़ोगे तुरो पड़ोगे कि क्या तारीफ करूँ कि तनी खुली आवास पाकीज़गी उपर इतना जाना और फिर नीचे आके जगा लेना मतलब मेरे बास अवाकी अलफाज नहीं है तुरी मैं और तारीफ नहीं करूंगे आप अपनी तारीफ खुद हैं मुझे यह बताएं कि मैंने शुरू में यह कहा कि Allah ताला ने आपको बहुत कामयाबी दे रहे आपका अपना क्या स्केल है आप अपनी कामयाबी को कहा तोलती है और किस तरह तोलती है जब भी कहीं परफॉर्म करती हूं तो मैं चुके जो चीज परफॉर्म करती हूं वो बिसिकली ज़दा तर बज़गाने दीन का कलाम होता है लाइक मिया मुहम्मद, बग्शाह हुसेन और सुल्तान बाहु तो बिसिकली तो वो मेरी रिसर्च होती है और रिसर्च के बाद ही मैं कुछ नह कुछ परफॉर्म करती हूं सुनने वाले अभी इस कनाम को बहुत मौजूद हैं और आप अगर गाती रहेंगी तो नहीं भी पैदा होंगे इन्शाला यानि कि वड़ा इम ट्राइंग तो से के मारी नहीं जनेरेशन भी जो है तो अगली गजल जो है वो ही मीनू बक्षी जो कि आपकी जी मीनू बक्षी एक हमारी दोस्ते हैं वो जैसे मैं आपको कहा कि यहां आई हुई थी लिट्र लिट्री फेस्टिवल के लिए तो तब हमने यह यह परफॉर्म किया था विदाउट मुजिक अलहमरा में इसको तो और शॉर्म करते हैं दिक आई हैं आई हैं नावधर गई आ उधर गई, ना इधर गई, ना उधर गई जो निगाह तुझ पे ठेहर गई ना उधर गई, ना उधर गई, जो निगाह तुझ पे ठहर गई, ना उधर गई, ना उधर गई जो शबाब आया था, जा चुखा, जो शबाब आया था, जा चुखा जो शबाब आया था, जा चुखा, जो शबाब आया था, जा जा चुखा जो नदी चड़ी थी उतर गई जो नदी चड़ी थी उतर गई जो निगाँ तुझ पे टहर गई ना इधर गई ना उधर गई मेरे साथ ही तो चले थे वो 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 मुझ किधर गई मैं किधर गई मैं किधर गई वो किधर गई मैं किधर गई, जो निगाह तुझ पे ठहर गई, ना इधर गई, ना उधर गई ये तो अपना अपना नसीब है वो सवर गई, मैं भिखर गई, जो निगाह तुझ पे ठहर गई, ना इधर गई ना इधर गई, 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 जो निगाह तुझ पे ठहर गई, ना इधर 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 गई, अप sihra अम्रीम।! अश्छालैकूप. आप हिना की उस्ताद वीकालियात पढ़ातीत – इक पढ़ाती थी। और इनहोंने वो पढ़ा और इनकी दिल्चस्पी एतनी जटी जदाथा थी उस पेपर से कि ई उस दौराश में भी ये बात बीच में एक दो चेस्ब है हिना सिर्फ तरन्नुम सी आच्छा नहीं पड़ती такого आप गाले है उन्ट वेह खरी है शॉक्ट कर्त था्न है अमें हमें बता है लेकिन से टीचर आउडियंस का बता है ये तही ये टीस को बना है देख जो है ल Сबस्वाएं का मेरे ख्याल में एकबाल का जो खुदी का तसवर है हिना इसको पा गई है वो जो एक अलामा कहते है ना कि सेल्फ एवैल्यूएशन तो इन्हों ने एवैल्यूएट कर लिया है कि इनके अंदर कौन सी सलाहियत तो हिना ने माशाला एक जिसको अलामा के लफाज में मैं समझती ह कि दिल की रम्स पाना उलामा का शेर है कि जिस रोज दिल की रम्स मोगनी समझ गया आपके अपने फील्ड से शेर तालुक रखता है कि जिस रोज दिल की रम्स मोगनी समझ गया समझो तमाम मरहला हाई हुनर है तै तो आप दिल की बात समझगी है दिल की रम्स समझगी है कि आपको किस तरफ जाना है ये सिर्फ फसाना फसू नहीं चाहती है बलके जिन्दगी पर मैंने देखा है कि उसका इतलाग चाहती है कि थोड़ी सी हरारत पैदा हो थोड़ी सा जजबा पैदा हो और माशाला ये इसमें काम्याब है ये शरूर से ही जड़ा वक्री टाइप की थी अपनी क्लास में जी बिलकुल इसमें तो कोई शकी नहीं है ये बिलकुल मुक्तरिफ मिजाज की स्टूडन्ट थी स्टूडन्ट तो बहुत फर्माबरदार थी लेकिन ये कम गो हिना कम गो हैं कम दोस्त बनाती हैं लेकिन दोस्तों में बहुत ज़ादा फिर वो जो सेलेक्टिव इनके होते हैं लोग उनके दरम्यान ये खुश रहती हैं और कहका भी लगाती हैं लेकिन ज़्यादा तर ये क्लास में कम गो होती थी लेकिन हर चीज में हिस्सालेती थी बड़ी मौत बर टाइप के पसनालिटी हैं और मैंने देखा कि इसमें माशाला बहुत कामियाब हैं लेकिन एक मेरी खाहिश भी है जिसकी तरफ हिना कभी भी नहीं आती और शायद जो है आपकी विसातत से जो है हिना इस तरफ आ जाएं कि ये पर्शियन का जो इकबाल का फार्सी किलाम है उसको भी थोड़ा सा व मैंने लिक्वेस्ट की कि आपने जरूर आना है और आपकी मौजूदगी मेरी लिए बहुत ही खुशी का बाइस बने कि अलामा का कलाम हमें सुना रही है वो हर्फ रास के मुझ को सिखा गया है जुनू खुदा गर नफस जिब्राईल दे तो कहूं तेरा तन रूह से नाशना है तेरा तन रूह से नाशना है अजब क्या आहद तेरी नारसा है तन दिलों से बेदार है हक उड़ जिन्दा जिन्दो कहूदा है उड़ जिन्दा जिन्दो कहूदा है वो हर फेराज के मुझे को सिखा गया है जुनू वो हर फेराज के मुझे को सिखा गया है जुनू खुदा मुझे नफसे जिबराइल दे तो कहूँ वो हर फेराज के मुझे को सिखा गया है जुनू सिखा गया है सिता राध्या मेरी तकदीर की हवर देगा सितार क्या मेरी तकदीर की हवर देगा वो खुद फराती है अफलाक में है हारो जमू वो खुद फराती है अफलाक में है हारो जमू खुदा मुझे नफसे जिबराईल दे तो कहूं वो हर फिराज के मुझे को सिखा गया है जुरू अजब मजा है मुझे अजब मजा है मुझे लज़ते खुदी देकर अजब मजा है मुझे लज़ते खुदी देकर वो चाहते है के मैं अपने आप में ना रहूं वो चाहते है के मैं अपने आप में ना रहूं वो हर फिराज के मुझे को सिखा गया है जुरू सबक मिला है ये मिराज मुस्तफा से मुझे सबक मिला है ये मिराज मुस्तफा से मुझे सबक मिला है ये मिराज मुस्तफा से मुझे के आलम बशरीयत की जद में है गर्दू के आलम बशरीयत की जद में है गर्दू खुदा मुझे नफसे जिबराइल दे तो कहूं वो हर फेराज के मुझे को सिखा गया है गर्दू येको एनात अभी नात अमाम है शायत येको एनात येको एनात अभी नात अमाम है शायत के आ रही है दमा दम सदा कुन फयकूं के आ रही है दमा दम सदा कुन फयकूं कुदा मुझे नफसे जिबराइल दे तो कहूं वो हर्फ राज के मुझे को सिखा गया है के जुना हूँ जब आलामा का किलाम तुम जब भी पढ़ती है ना तुमारे चेहरे पे एक बाती और होती है जो मेरी असल इंस्पिरेशन जो है ना स्टड़ी में अगर यहां मैठी हूं तो इसमें अलामा साब के कलाम की ही सारी बात है और उनीकी वज़ा से मेरे अंदर जो है ना वो सही वाली जैसे कहते हैं हरकत पैदा हुई और बामकस्द जिन्दगी गुजारना भी कोई चीज है और उसी तरह से गुजारनी चाहिए और पुशिश होती है कि रात को सोने से पहले थोड़ी सी स्टड़ी मैं जरूर करती हूँ और अलामा साब की ही किसी एक गजल को या कलाम को लेके उसको पढ़ती हूँ और बहुत अची नीद भी आती है और सुबह एक ताज़दम होती हूँ और एक पूर उमीद होती हूँ कि कुछ करना है अभी फरुख साब जो हमारे डिरेक्टर भी उनसे हमें तुमारी बात कह रही थी और यही मैं बात कह रही थी कि इसको कितनी छोटी से उमर में मतलब इतना इसका मिचूर थिंकिंगे के लिटरिचर अर्दू लिटरिचर में मास्टर्स करना मैं अपच्टाती हूँ के काश में कर चुकी होती लेकिन उस वक जब आप यह डिसाइड कर रहे होती है आपको कुछ समझ नी आती पर तुम्हें सिर्फ समझ ही नी आई तुमने किया भी और माशाला उसी के बदालत तुम आगे भी और यह अच्छी बात है कि साथ ही मेरी युसफ अंकल से मुलाकात हुई यह एक्चुली अलबम इनको गिफ्टट डाता है तो कि मैं जो करना चाहती थी यह जो I Àन्त के लिए आच यह उन्हाती थी यह जो नाच के लिए आगे आगे आना चाती थी Mugg도 viral काने जनके कि वह जो कुछी थी और मैंने सिह कि मेरी खाहिश है कि मैं इसी चीज को लेे आगे जाऊं इनोंने एं मेरी नी सुपोर्ट किया अच्छा कितने देन लगे देन तो गुजादाने लगे हिना को जादा देन नहीं लगती यह शीज़ बन टेक सिंगर कुछ महीं चाहरा था कि हमारे जो जिस तरह इसमें महसन लकवी साब का जो किलाम ता तहले पिर मीनू बक्षी है यह जिस तरह इफ्तखार आरिफ है और इवन परवीन शाकर भी महूमा है पर अच्छा गाइकी के लिहाद से जो शायर मतलब मैं इनका क्या इंट्रड़क्शन कराऊं सादिक सहाब हमारी फिल्म का भी नहीं मतलब गाइकी का बहुत बड़ा नाम है सर यह कितने गाने लिखती है आपने आज तक 45,000 हो गए है अच्छा गिने भी हुमें है एक ना कम ना एक जादा बेटा मेरा रकोर्ड लंग रखता है पहले आज से जब नुसर फतलिखां साभी डेथ होई है तो उन्हो अज़ा सोच के तो नहीं लिख सकता है पिर मेरी तलीम भी नहीं है कोई और मैंने तीच साल नुसर फतलिखां साभ के पास बैड़ता रहा हूं अब मैं जब काम करता हूं तो मैंने जिन्दगी में कभी किसी गाने पे किसी कलाम पे पांच मिन्ट से ज्यादा नहीं आप उन्हें पूछ सकते हैं और कोई किसी जगा पे भी मेरे इतने कलामों में कोई कलाम ऐसा नहीं जो पांच मिनट दें अभी ताब एक निया गाना तियार करें जी मैं पांच मिनट में आपको ज्यादा ही कर दूँगा अभी खान सब का गाना उस दिन मिया साब भी वैठे साब अन नजर निए रह जा यार ते रूँगी तो फिर में उस उसमें शेरों की रभत मैंने ऐसे रखी के लिए मैं वेले मैं उड 210 आगना खराह भाँशदी तो आवी एकमादेवा इचकार dw हाइं सथमाइ पर पांधे बंड हाँ धियो और हैं सिक इसे कार भाइं दियों और एक और था गाना बैंडड क्वीन फिल्म में आया था वो था अखियान उचैन ना भी तो ये खांसा का जो वजन होता था ना उस पे लोगों ने तकरीब दस दस बारा बारा दफा उन गानों को लिखा है लिकन वो नहीं पसांद आए वो वजन के उपर मिस्रा जो होता है पूरा जब तक प्रफेक्ट नहीं आएगा और लफज भी ऐसा होना चाहिए ये लोग वही जानते हैं जिनों ने इस काम में पर ये अपने कैसे कर लिया मतलब मुझे वाकिए इसमें कुद्रत का इकमाल है मेरा तो इसमें कोई कमाल नहीं मेरा जो है ना ये बाद लोग कहत बहुत 16-17 साल का एक बच्चा आप समझते हैं कितना भी समयदार हो सकता है तो लोग काफी मेरे पस बड़ी बड़ी उमबर की यहां पर एक हजाब थी उस वक्त मैं फैसलाबाद में रहता था खांसब की दूसरी गली में मेरा गर था और मेरी कपड़े की दुकान थी और ए करेंगे कर ना सके हम प्यार का साओधा कीमत ही कोच ऐसी ती तुझे बूलना तुचाहा लेकन बुलाना पाए अच्छा सिला दिया तुने मेरे प्यार का ओ कैंदी है सहीं मैं तेरी हैं बल्के उनना ने तक अदी मेरा नाई नहीं ले आई तक ना जनाब रहत फटली बड़ी खुबसूरत थी इनाते हैं बहुत हो एक मैंने वहीं बैठके लिखी और यूसफ सुलाओ दिन साब ने मिया साब ने उनकी तर्ज बनाई और इतनी खुबसूरत ना थी करोड़ों के हसाब से को दस पंद्रा करोड उसका भी उत तो वो मैं चाहूंगा कि मैं शेयर करूँ आपसे के एक खाब सुनामा एक खाब सुनामा पुर नूर फजामा आका दा महला जिमे अर्श मौला कदी यौन फरिष्टे कदी जान फरिष्टे साड़े अजलों जोडगे आका ना रिष्टे ओ करमा वाला गेड़ा पलका न चुम्दा जामा एक खाब सुनामा मेरे पौन जित्थों तक मैं दिया नयाजां, रब सोने पल वच सुनियां, मेरे दिल दियां सब दुआमा, एक खाब सुना मा, मेरे अंबल दी चादर, मैं डिटेल से शेर नी सुना रहा, कि खो मेरा फून बंद ओ गया, उसमें मैं लड़के को आता, सारे बेजो, कि मेरे अं मैं रोपया सादक, मेरे आख क्यों खुली, फिर आका सद्द्यादर्ते हो यां देल दी यां पूरी यां चामा, और अभी मैंने मिया साब को एक, अच्छा, नाद के वाले से, मैं ये भी बताओंगा, कि मैंने तक्रीमन साड़े चार हजार नाद इस वक्त लिख चुका हू उन्हों ने मिरा नाम लिया है उसमें, फिर पिछले दिनों एक नाद सी मेरी वो भी बहु चली है, शायद कोई बंदा होगा जिसने नहीं सुनी होगी, कि आका मेरी आखियां मदीने में बिच रहा गी यां, मुकगे अवीजा ते जुदाईयां फिर पहा गी यां, दाई हल तो मुझको सोना भी है, मेरे दिल को यकीन है खुदा की कसम, मुझको आका का दीदार होना भी है, और एक उमर तक मेरी रूँ तडपती रही, आए महशर तो आका को मैं देख लूँ, उनके कदमों पे रखके ये अपनी जवी, इस खुशी में बहुत देर रोना भी है, बहुत बहुत शक्रिया वा कि ये आपके साथ तो पूरा एक प्रोग्राम होना चाहिए, अगला जो आप कलाम हमें सुना रही हैं, इवराहीम जॉक का, खुब रोका शिकायतों से मुझे, तूने मारा एनायतों से मुझे. तूने मारा एनायतों से मुझे, तूने मारा एनायतों से मुझे. केहते क्या क्या है, देखते क्या क्या है, तूने मारा एनायतों से मुझे. क्या है, तूने मारा एनायतों से मुझे. वाजिबुलकतल उसने ठेहराया, आयतों से रिवायतों से मुझे. कुब रोकाव शिकायतों से मुझे. करना गिरिये में तू कमी अच शंक. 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 शौक कम है किफायतों से मुझे. शौक कम है किफायतों से मुझे. कुब रोकाव शिकायतों से मुझे. बड़ी ओल्ड स्कूल फिल इस पे आ रही है. बहुत ही मीठी सी और दिल में उतरने वाली सादा सी कमपोजिशन. है ना? अच्छा अली हमारे साथ बैठे हैं इससे पहले कि मैं और महमानों से बात करूँ. अली मैं कुछ जादा लंबी बात नहीं करूँगी जस्ट टॉक अबाउट हर सिंगिंग. अब अच्छा गाती हैं और मुझे खुद कुछ खास पता नहीं है गाने के बारे में उज़े के बारे में लेकिन जिस चीज से गाय की तो इनकी है और जो गाने इनके सुने बहुत मज़ा हैं. लेकिन जिस चीज से मैं इंप्रेस्ट और इंस्पाइड हूं और मैं चाहूंगा कि इस प्रोग्राम की वसातत से हिना शेयर भी करें जो लोग देख रहे हैं, बच्चे देख रहे हैं, नही जरुनेशन देख रहे हैं, इस्पेशली लड़कियां जो देख रहे हैं, कि जादा शौक है, ये एक तसवफ की दुनिया है, ये एक और रेल्म है, जिससे अगर इनसान आशना हो जाए, या उससरफ उसकी जिस्तजू शुरू हो जाए, तो ऐसी ऐसी गिरे खुलते हैं, ऐसी ऐसे मकामात नजर आते हैं, जो बयान करने मुश्किल होते हैं, लेकिन बात समझाना चाह रहे हैं, वो क्या एक नुक्ता आपने ऐसा पकड़ा और अपनी जिन्दगी में उससे राइच किया, और क्या वो ऐसी चीज है जिसकी जिस्तजू में आप अब हैं ये जो आपने पा ली, वो गर आप उन लड़कियों को जो अपनी जिन्दगी में कुछ और करना चाहती हैं, या कर नहीं पा रही हैं, या उनके माबाब को जिनकी वज़र से वो बच्चिया नहीं करना पा रही हैं, उनको क्या समझाना चाहेंगी या बताना चाहेंगी। इंदर इखलास है, तो डिफिनेटली अला चुब खुद आपके लिए रस्ते खोलता चला जाता है, इमान और इखलास और नियत और इमानदारी यह बहुत सरूरी है, यह अगर आपको मिल जाएं, तो फिर आला पा कुद खुद आपके लिए इसानी करता चला जाता है, तो तो अजितने बी मैने तो खाहसारही पढ़ें के जिन जिन शुरा का अपक अगे पढ़ोगी सुनाओगी हमें, और अकसर बेश्टर का मुझे काफी जादा पता है, हालांके मैं अजितना नहीं पढ़ती हूं, या जितना आप लोगों को है, अबूर इतना मुझे नहीं है, लेकिन अबराहीम जौक एक शायर ऐसे हैं जिनके बारे में मुझे ज्यादा नहीं पता, तो जब भी मुझे कुई चीज ना पता हो तो मैं या तो फरुख बशीर साहब से पुछती हैं, लेकिन वह पीछे हैं, और डॉक्टर उमर आदल सामने है, तो मैंने का मैं इनसे ही स गजल है, इसकी ज्हनकार में वो सारी चीजे मौजूद थी, जो किला मौला में थी, किला मौला का जिकर मैं करूँ, आप सब को पता ही है, और यहां तो बड़े-बड़े असातजा अर्दू अदब के बैटे हैं, और उनके शागिर्द बैटे हैं, कि आखरी मुगल यू हैं, शाह मुहमद नसीर अद्दीन नसीर, हकीम इज्जत अल्ला इश्क, मिर्जा काजिम हुसैन बेकरार, शेख इबराहीम जौक, और मिर्जा असद अल्ला खां गालिब, इन तमाम में से जो सबसे तवील रिश्टा ए तल्मीज रहा, जो तकरीबन अर्टाली साल और नौ महीने पे मुहीत था, वो बहादुर शाह जफर का शेख इबराहीम जौक के साथ रहा, गालिब के हम असर थे, मगर गालिब तो आने वाले जमानों के, आपके जमानों के शायर थे, मगर जौक खुद अपने जमाने के बेहतरीन तर्जमान थे, इसी लिए मलेक शौरा गालिब की मौजूदगी में पोईट लौरियेट अफ ते मौगल दर्बार उस्ताद शेख इबराहीम खा जौक थे, खाकानी हिंद और खाकानी को भी आप जान जाएए, बारवीं सदी का बहुत बड़ा फारिस का फलसफी शायर है, और किसी को खाकानी कहना, उर्फी कहने से या साधी कहने से बहुत बड़ी बात है, हर वक्त दर्बार में, चूंके वहां पे आप फौज तो रही नहीं थी, चश्मक सिपाहियों की जगा शायरों के दर्मियान हुआ करती थी, आप खुद सोचिए कि एक दर्बार के अंदर दाग, मौमिन, जौक, गालिब, शेफ सब मौजूद हों, तो वहां क्या घजब का रन पड़ता होगा, इसलिए मैं जिकर कर रहा हूं कि बड़ी बात है कि आज 27 बरस बाद, 27 बरस बाद, मिया साब, हमारे किसी नश्याती इदारे ने, जौक की कोई घजल रिकॉर्ड की है, अगर आप मेंसे कोई जो लुके की में की क्लासिस में बातें नहीं, वो थोड़ी से जेब अधास्तान के तौर पर कबूल कर लो, आखिर कुछ मज़ा जबान का भी होना चाहिए, तैंक यू सो मज़ डाक साब, बड़े इंफरमेटिव डाक साब ती, अच्छा दी, अगली घजल पर आईए, अगली घजल ह की मज़गा चुछ झसे नहीं को जबादिवा उन paar, भड अगली तेंक फिवेधों है आखिर कर लो, आखिर है. आ-ा-ा-ा-ा-ा-ा, आ-ा-ा-ा-ा... हामी भी ना थे मुन किरे गाले भूल भी नहीं थे हामी भी ना थे मुन किरे गाले भी नहीं थे हम मेहल तजब जुब किसे जानिप भी नहीं थे हामी भी ना थे मुन किरे गाले भूल भी नहीं थे कि अधियों कि नहीं थे नहीं थे खायए प्रॉप्र कि वें थे खायए आप दो अधिया थे थे में हमाशुफता सरो्ने मिट्टी की मोहबच मैं हमाशुफता सरो ने मिट्टी की मोहबच में हमाशुफता सरों ने वो कर्ज उतारे हैं जो वाजिब भी नहीं थे वो कर्ज उतारे हैं जो वाजिब भी नहीं थे आमी भी नहीं थे मन की रगाल बोर भी नहीं थे लादेती कुई रात सुखन करता हुवादिन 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 सब उसके लिए जेस मुखातिब भी नहीं थे सब उसके लिए जेस मुखातिब भी नहीं थे आमी बीन थे मुंकी रगाल बो भी नहीं थे बेचाए बेचाए सर कर याए जर्ड जोहर पिंदार बेचाए सर कर याए जर्ड जोहर पिंदार जो दाम मिले ऐसे मुनासिब भी नहीं थे जो दाम मिले ऐसे मुनासिब भी नहीं थे आमी बीना थे मुंकी रगाल भी नहीं थे हम मेहले तजबजब किसी जानिब भी नहीं थे हम बीना थे मुंकी रगाल भी नहीं थे हमारे हाँ हमारी खुशकिस्मती है कि उस्ताद पत्यली खान साब एदराबाद से हमारे आज मेहमान हैं खान साब आपकी तश्रीर वाफरी का शुक्रिया क्या कहेंगे आज आज की शाम के बारे में कि विर्थे जैसा प्रॉडम अभी कहां भी नहीं हो रगा रगाап cups नहीं रहा? भुरिख अच्छा हो रहा बहुत लाजवाब के समका और इनकी माशाला कंपोजीचिने मही बहुत लाजवाब हैं और ये इनसान भी बड़े लाजवाब हैं कि इस घबराट के वक्ट में ये म्यूजिक की य भीूजिक कर रहा हैं, तो ये कैसे दर्वेश लोगों की औराद हैं तो दर्वेश ही होगी ना, इस बच्ची के लिए मैं जरूと ये जरूर कहना चाहता हूँ, कि सूफी कलाम हो या कोई भी कलाम हो रागदारी हो गदल हो ठुमरी हो काफी हो कुछ भी हो सुर के सिवा किसी गाने में भी मज़ा नहीं होता जिसमें सुर ना हो लोच ना हो जिसमें आवाज की फरावानी ना हो और आवाज को बनाने के लिए कई सदीय गुजर जाते है क्योंकि हमारा भी विर्था है ये classical music का और classical music जो है वो बेस मौसी की है हर music जो है इसी में से निकला है कि चार किसम की आवाज होते हैं जैना कोई music director बदला सकेगा ना कोई गाने वाला, ना कोई सिंगर, ना कोई दूसरा, ना तीसरा चार किसम के आवाद होते है अल्लह की तरफ से जो भी है, यूसफ सलाउदीन साथ बैठे है, ये बीबी बैठी है हम लोग सब है, चार किसम के आवाद होते है जो सबसे अच्छा आँज होता है उसका नाम है तर्पंखिया वो चुपड़ा हुआ भी होगा और उड़ेगा भी तर्पंखिया दूसरे नमबर का जो आँज है उसका नाम है नाद और नीचे आप और एक जैसा हो गया, ऐसे नहीं हो, नीचे और आप जैसा, जैसे मैड मेरम नूर जान का आवाज था, खुला हुआ, और नीचे अप जैसा, उसका नाम था नाहत, वह दोसरे नमबर का है, तीसरे नमबर का आवाज जो है उसका नाम है मगही ये मैं आज तक कभी बात मैंने की रही है तो यहां पर इन से मैं कोई परदा रखना नहीं चाहता तीसरे नमबर का जो आवाज है उसका नाम है मगही वो बात करने में और होगा गाने में और होगा चौते नमबर का जो आवाद है उसका नाम है दादर कंठिया कि मैंडक के गला जैसे होता है दादर मैंडक को बोलतो वो गला अब भी उस्ताद जो है वो कामिल होना चाहिए शागिर्द आमिल होना चाहिए और फिर अल्ला की रजा शामिल होनी चाहिए उस्ताद को पता होना चाहिए कि इसका आवाज कैसे अपनी मंदल को पहुंचेगा और नीचे ओपर कैसे होगा और गाने में लताफ़त और उसमें निजाकत और उसमें जो है लोच और सुर नहीं है तो खातून का वो गाना नहीं है ये मलंगों का गाना है मलंग गाते हैं जो दरगाओं पर खातून के गाने में निजाकर लताफत और उसमें थोड़ा लोच और सुर तो वो सब चीज़े इस लड़की में अल्ला ने दिए है और आप जो हैं वो फंकार गर हैं आप फंकार बनाते हैं तो आप ने इस लड़की को कहां दे ढूंडा और इसका ऐसा आवाज है कि वर स्टाइल किसम की ये लड़की है कुछ भी गवाएंगी ये बहुत अच्छा गवाएंगी अभी नाद शरीफ हम भी सुनी हैं मैंने इनकी हमेशा अलला इसको सब खुशी हैं दे हमारी बचीओं की तरह हैं तो बहुत बड़ी ये सिंगर बनेगी पाकिस्तान की मैं बड़े उस्ताद है माशाला से इनका यहां बैठना और मेरा ऐसे परफॉर्म करना अनिसली मुझे खुद को बहुत मुश्किल हो रही थी बट मैं यही कहूंगी कि यकिन बहुत सारी गलतियां हुई होई होगी तो आप उसको माफ कर दीजेगा प्लीज आपका यहां बैठना मेरे लिए आपको बहुत खुश रखे और हमेशा अबाद रखे अच्छे को अच्छा कहना चाहिए अगर अल्लह ने आपको कोई चीज दी है तो उसको माल ने ना कोई आदमी कोई जो है वो ऐसी बात नहीं है माशाआला हिना के साथ बहुत विर्से में तो बहुत ज्यादा बैकर सबसे जाद साथ जिना नहीं परफॉर्म किया हूँ और उसमें बहुत सारी चीजें जो हैं कलाम-एकबाल गालिब बहुत सब काफी कुछ बलके मुझे इसको ये सादत हासिल रहे कि एक दफ़ा हम हिंदुस्तान गए तो वहां गालिब के मजार पे बैठके इसमें जी दिली में के बाहर इनोंने वो सब कहां कुछ लाला उगुल में नुमाया होगी बहुत लोग कठे होगे वहाँ वाँ वाँ माशाला चलें जी आगे जी बहुत शक्री आपका अब हम अबने टाइटल ट्रैक की तरफ पहुंच के हैं परवीन शाकर साहिबा का कलाम है और मेरी जो मेरे हम एज लोग है जो मेरी जनरेशन है उनोंने तो मतलब हम तो बड़े परवीन साहिबा को पढ़ पढ़ के हुए और जब उनकी डेथ होई तो I swear most of us were crying जैसे हमारी कोई बहुत करीबी सहेली की डेथ हो गई है इतना वो उनकी शाहरी के जरीए हमारी जनरेशन में तो हमारे साहत थी अब आजकल के बच्चों को नहीं पता कितना उनोंने पढ़ा है या नहीं पढ़ा है but for us we lost a very very dear and close friend कुछ तो हवा भी सर थी कुछ था तेरा ख्याल भी दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी कुछ तो हवा भी सर थी कुछ था तेरा ख्याल भी कुछ तो हवा भी सर थी कुछ था तेरा ख्याल भी कुछ तो हवा भी सर्द थी कुछ था तेरा हयाई दिल को उशी के साथ साथ होता रहा मलाद भी दिल को उशी के साथ साथ होता रहा मलाद भी कुछ तो हवा भी सर्द थी कुछ था तेरा हयाई दिल बात वो आधे रात की रात वो पूरे चांद की बात वो आधे रात की रात वो पूरे चांद की चांद भी एल चेत का उस पे तेरा जमाल भी कुछ तो हवा भी सर्द थी कुछ था तेरा खयाल भी उसको न पास के थे जब दिल का अजेब हाल था उसको न पास के थे जब दिल का अजेब हाल था अब जो पलट के देखिये बात थी कुछ मुहाल भी कुछ तो हवा भी सर्द थी कुछ था तेरा खयाल भी दिल को हुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी मेरी तलब था एक शाथ हो जो नहीं मिला तो फिर मेरी तलब था एक शाथ हो जो नहीं मिला तो फिर हाथ दुआ से यूं गिरा भोल गरा सवाब हो जो आथ दुआ से यूं गिरा बूल गया सवाल भी कुछ तो हवा कुछ तो हवा भी सर्द थी कुछ था तेरा बयाल भी कुछ और दुआ शाम किना समझ हवा, पूछ रही है एक पता शाम किना समझ हवा, पूछ रही है एक पता शाम किना समझ हवा, शाम किना समझ हवा, पूछ रही है एक पता शाम किना समझ हवा, पूछ रही है एक पता शाम किना समझ हवा, पूछ रही है एक पता मौजे हवाए कुए यार, मौजे हवाए कुए यार कुछ तो मेरा खयाल भी, कुछ तो हवा, कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा खयाल भी, कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा खयाल भी, कुछ तो हवा, कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा खयाल भी, यह तुमने कितना अच्छा गाया है ना, यह खान साब की वावा से तुम्हे पता चल गया होगा, पर मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे अगर परवीन शाकर खुद यह पढ़ें या गाती, तो वो तुम्हारी तरह ही गाती, उनका जो एक बहुत दुख में भी जो उनमे एक सुकून रहता था था ना, उनकी शायरी में जो हम नोट करते थे, कि हर चीज बड़े सकून से कहती थी, बड़े से बड़ा दुख भी जो वो बेयान करती, तुम्हे उसी तरह बिल्कुल इसको गाया, कहीं मुझे तरद्द या कहीं जान बूच के ज़्यादा दुखी होना आया, बहुत तुमनेसे सकून सिर्मतानत के साथ गाया, बहुत मज़ा आया, बहुत जाता है, बाबा बुलेशा का कलाम है, और मेरा खेयल है कि बजलियात के बाद बाबा बुलेशा और, लास्ट हमारा जो ट्रैक होगा हो वो एक पाकिस्तान के लिए दौा है, और मेरा खे iç फूरांब की बात भी सुने बाते भी सारी सुन ले तो आप से राम से तफसील से थोड़ी सी बात करूँ तो आप जो अब बुले शा का हमें कलाम हेना सुना रही है चड़ दे सूरज टल दे वेखे बुचd दे दीवे बल दे वेखे दुखा मेनु मार नुकाया दुखा मेनु मार नुकाया सुखा दाए काल नीमाए सुखा दाए काल नीमाए ते जिन्दली में तो निब दिनाए सुखा दाए काल नीमाए इक वारे सर पाल नीमाए सुखा दाए काल नीमाए चड़ दे सूरज तल दे देखे बुझे दीवे, बुझे दीवे बल दे वेखे, चड़ दे सूरज तल दे वेखे, चड़ दे सूरज तल दे वेखे, पुझे दीवे, पुझे दीवे बल दे वेखे, चड़ दे सूरज तल दे वेखे ही रे दा कोई मुलना तारे ही रे दा कोई मुलना तारे ही रे दा कोई मुलना तारे पोटे सिक्के चल दे रे खे पोटे सिक्के चड़ दे रे खे चड़ दे सूरज तल दे रे खे ओ दी रहे मत दे नाल बंदे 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 पाणी उत्ते चल दे रे खे पाणी उत्ते चल दे रे खे चड़ दे सूरज तल दे रे खे जिन्ना दाना जगते कोई जिन्ना दाना जगते कोई जिन्ना दाना जगते कोई ओ पुतरवी पल दे रे खे ओ पुतरवी पल दे रे खे चड़ दे सूरज तल दे रे खे बुले आ बुले आ बुले आ बुले आ बुले आ जिन्ना कदर न केते यार दे बुले आ जिन्ना कदर न केते प्यार दे बुले आ हत खाली ओ मल दे रे खे हत खाली मल दे रे खे हत खाली ओ हत खालियो मल दे दे के चड़ दे सूरज तल दे दे के चड़ दे सूरज तल दे दे के हमारे मुलका एक बहुत बड़ा नाम बेगम दुश्रा रह्मान साहिब आज हमारे प्रोग्राम में है तो ये तो हो नहीं सकता आप से बात ना हो अदब से भी आपका तालोग, सियासत से भी आपका तालोग, ड्रामे से भी आपका तालोग और भी बहुत कुछ किया आज कल क्या हो रहा है आजकल तो यहां बैठे हैं आपके सामने और एक बहुत ही खुबसूरत मुसी की और सूरों से भरी हुई रात इस हवेली में उतरी है चमकती हुई रात है, चांद है, फिजा है, महौल है, शायरी है, आवाज है, सहर है, डूब से गए है मैं सबसे पहले तो यूसफ को मुबारक बाद भी दूँगी और शुक्रिया अदा करूँगी, मुझे यहां बुलाया आपका बहुत शुक्रिया क्या आप आई यह मेरी खुश नसीबी है कि मुझे बुलाया और मैं तो इतनी खुबसूरत रात है कि मैं जब हिना को सुनती हूना पहले भी और अब भी बताऊंगी दो बातें करूंगी, एक शायरी के बारे में और एक हिना के बारे में शायरी तो यह है कि हिना ने, जो गाया है ना सबसे पहले नात रसूल मकbool सल्यालाह अलाहिए बतदा की है हिना तुम्हारी खुशनसीबी की इबतदा ही ये है कि तुम हमेशा हजूर पाक के नाम से जिस महफल में तुम देखती हूं तुम पढ़ती हो दूसरा इसने कहा है कि मैं अपनी आवाज को एक मकसद के लिए इस्तमाल करूंगी और यूसफ साहब शायरी को और आवाज को सूफीया ने भी एक मकसद के लिए इस्तमाल किया ये शायरी है क्या चीज़ और आवाज क्या है आवाज अल्ला ताला का एक बहुत ही बहुत ही अजीम तफ़ा है ये एक सलीका है जो तुम करती हो इसलिए मुझे उमीद है इन्शालला तुम बहुत तरक्की करोगी, बहुत आगे जाओगी एक और बात, कि ये सुफिया कराम के किलाम को गाती है तो सुफिया ने अशार में तबलीग की सुफिया कराम ने तज्किया नफस की तबलीग अपने शेरों में की और तमाम सुफिय, सबरे सखीर के तमाम सुफियों ने तज्किया नफस अपने शेरों में कहा और उन शेरों से उन्होंने गा के भी किया और धमाल कर के भी किया और अब जब हमारे बड़े अच्छे मुसिकार, गुलुकार ये गाते हैं तो ये एक पेगाम है जो आगे पहुँचाते हैं सुफिया को गाना, इकबाल को गाना एक पेगाम है ये वो पेगाम है जब आप मेरे जैसी और जबानी बोल रही हो तो किसी के दिल में नहीं उतरेगा मगर तुम्हारे जैसी आप जब गा रही हो तो दिलों में उतर जाएगा हिना तुम्हारे लफजों का तलफ़ बहुत अच्छा है मैं किसी को गाता हुआ सुनती हूं नहीं नसल में से मुझे बड़ी तकलीफ होती है जुसफ वो लफजों को जिबा करते हैं किसी लफज को सही अदा नहीं करते हैं हमारे बच्चे ना पंजाबी का ना उर्दू का और ना किसी से पूछते हैं इसी तरह जब इसने सूफिया एकराम को गाया जब दूसरे शायरों को गाया उन शायरों के अलफाज के कल्चर और मिजज के साथ इस बच्ची ने काया ये बहुत खुबसूरत बात है और इसकर क्राइट तुमारे उस्तादों को भी जाता है जी तो नहीं चाहता कि ये रात कभी खत्म हो लेकिन जब ये गा रही थी ना और जो समा बांध रही थी तो वो जो पहली गजल गाई थी ना कि नजर उदर गई वाली तो उसमें मैं कह रही थी मेरे जहन में शेर आ रहा था कि जब हिना गा रही होना तो वक्त भी आके रुक गया रात वहीं ठहर गई बहुत शुक्राइए तैंक यू सो मच आज तो जित्ती हिना तारीफे हो गई आज नीन तो नहीं आने ऐसा जरूर होगा हर जर्रा इस वतन का आज अज़ के जो आज़ जो आस्ताही और एक अंत्रा है पहला वो अबास टाबिश और जो लास्त दो आंत्रे हैं वो शेर जो है इसके वो शेकीला जमी हमारी जो बिलकर दोस्ते के लिए हाई दोस्ते है हरे कर ना सितारा आफशा है मेरे लिए मेरे बतन की जमीन आसमा है मेरे लिए ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा हर जर्डा इस वतन का इक कोहे तूर होगा चट जाएगे अधेरे हर संत नूर होगा ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा ये साब्स रंग पर्चम ये चाद ये सितारा लहरा के आदियों में करते हैं इस्तखारा कहते हैं इस वतन का हर रंज दूर होगा इक दिन जरूर होगा ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा मश्रिक की वादियों में इसनाम की मार मश्रिक की वादियों में इसनाम की मार पुद शाहे अंबिया ने दीती तेरे पशार हर इक रंज जरूर होगा ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा हर शब तेरी फरोजां बदरे जमाल हम है हर दिन है तेरा तावा शम से जलाल हम है अबद के आसमा पर तेरा जहूर होगा ऐसा जरूर होगा हर जरूर इस वतन का एक कोहे तूर होगा चट जाएगे अदेरे हर समत रूर होगा ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा ऐसा जरूर होगा जरूर होगा ऑप जरूर होगा बस यही यकीन हमारी दुआओं में हमारे अमाल में शामिल हो जाएगा तो ऐसा जरूर हो जाएगा बिल्कुल क्योंकि वतन से महबत जिन्दा कौमों का इमान है और यही महबत कौमों को दुनिया में सर बलंद भी करती है तो सब लोग अगर अपनी जगा अपना करदार अदा करते रहेंगे तो इन्शालला ताला फिकर और अगर दोनों साथ मिल जाएंगे तो फिर इन्शालला पाकिस्तान बहुत आगे जाएगा तुमारी इसी दुआ के साथ आज का प्रोग्राम खटम करने की अजाज़त चाहते मैं फतुमर और यूसफ सलाओ दीन बहुत जल्द इन्शालला एक और अच्छे से प्रोग्राम के साथ आपकी खिद्मत में आजर होंगे तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और पाकिस्तान जिन्दाबाद कुछ था तेरा खयाल भी कुछ तो हवा में सर्द थी कुछ था तेरा खयाल भी दिल को उशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी कुछ तो हवा भी सर्द थी कुछ था तेरा खयाल भी कुछ था